असलों लेकुम आई होप आप सारे लोग करेंच होगे आज के सेलेक्टर के अंदर हम सेक्षिंग के किस तरह से आप एक वेबसाइट डिजाइन कर सकते हैं यहां पर देखें हमारे पास यह इस तरह के एक वेबसाइट हम डिजाइन करने लगें इस तरह के आप कम्प्लीट सेम ऐसे ही वेबसाइट हासल करेंगे एड़ अप दिस लेक्टर तो यह सर्विसेश पेज है हमारे पास यह हमारे पास प्राइजिंग पेज है इसके अंदर यहां पर देखें हमने डिफ्रेंट प्राइसिंग इस तरह से कुछ सेट की हैं और यहा होग का पेज, यहां पर आप देखें तो सिंपल यहां पर हमारे पास यह व्लॉक का पेज है और यहां पर पकॉंटक्क पेज है तो इस पूरे लक्षर के अंदर यहीं पीज्जिस को हम डिजाइन herring को सेट-आप करेंगे इसके अनदर अंकॉर्डिंग दिस लिखार्टी चाहिए होगी है तो सबसे पहले हम जा कि डुमेन और होस्टिंग रिजिस्टर करेंगे तो सिंपल आपने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और यहां पे देखें मैंने एक लिंक शेयर किया होगा है इस लिंक पे सिंपल आप लोगों ने क्लिक करने आपको 72% आ है हमारे पास और एक प्लस प्लैन अगर आप मेल्टिपल वेबसाइट्स होस्ट करना चाह रहे है तो आप यह प्लस प्लैन चूज़ कर सकते है अदर्वाइस बेसिक प्लैन वूड बे इना उसके इलावा यहां पर सिंपल आप स्लेक्ट करेंगे स्लेक्ट करने के बाद यह यहां पर हमें सारी चीज़ें फिल आउट करके और यहां पर हमारे पास सिफ ट्वल मंत के लिए जितने भी मंत के लिए आप आप करना चाहें वह स्लेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद यहां पर इसको टाने टॉफ और इसको टान आफ करके आपको टोटल 35 डॉलर के अंदर 35 डॉलर के अंदर एक डुमेन और होस्टिंग फॉर येर मिल जाएगी कंप्लेट यहां पर आपने कार्ड नमबर दे डालेंगे और सब्मिट करेंगे और आपकी पर्चेसिंग कंप्लेट हो जाएगी आप क्यूंकि हम अल्रेडी इसको पर्चेस कर चुके हैं तो हमारे पास यहां पर देखें इस तरह से आफ्टर पर्चेसिंग एक लॉगन डैश्बोर आएगा और यहां पर देखें कुछ ऑप्शन लैप साइड की तरफ हमारे पास मोह जाएगा तो सिंपल हम यहां पर इस पर क्लिक करेंगे एड साइट और यहां पर देखें हमने एक क्रिएट इस आपर यहां पर हमने अपने डेटेल्स दे देनी है जो जो भी है डेटेल्स हमसे मांगेगा तो यहां पर मैं अभी के लिए एक बेसिक सी लिख देता हूं लैक कि यहां पर कुछ इस तरह से लिखने के बाद मैं इन सब को चेक कर देता हूँ और यहां पर मैं अपने डुमेन मेरी अल्रेड़ी सेलेक्टिड होगी मैंने यह डुमेन चूज़ गी थी तो मैं सिंपल इसको नेक्स्ट कर देंगा अब यह थोड़ा सा टाइम लेगा और यहां पर क्या करेगा हमारी वेबसाइट वर्डप्रेस इंस्टॉल कर देगा ऑटम इंट्रीक्त को हम सिंपल कर देंगे और यहां पर आपकी जो वर्टप्रस की लॉगिन डिटेल है वा आपके सामने आ चुकी होगी तो मैं सिंपल यहां पर क्लिक करंगे लॉग इन टु वर्डप्रेस तो simple directly में वर्डप्रेस के इंदर लॉग इन हो जाओँ अब यहां तक हमने completely wordpress successfully install कर लिया बिल्कुल simple domain hosting बाई की और wordpress install किया अब हमारा next process start होने वाले designing का तो वो किस तरह से करेंगे उसके लिए सिंपल आपको क्या करना है सबसे पहले यहां पर प्लागिन के अंदर आ जाना और यहां पर कुछ अग्जिस्टिंग प्रीप इंस्टॉल प्लागिन अवेलेबल होंगे जिनको हम डिलीड कर देंगे क्योंकि वो हमरे काम के नहीं है तो उनको कुछली ह अब सिंपल हमें यहां पर कुछ प्लागिन्स इंस्टॉल करने पड़ेंगे और साथ ही हमें यहां पर कुछ तीम इंस्टॉल करना पड़ेगे तो simple यहां पर मैं क्लिक करूंगा themes पर और यहां पर मैंने add new plugin पर click कर दिया okay यहां पर मिरे बास side by side दो tab open हो चुके है तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा एक theme install करूंगा जिसका यहां पर click करेंगे हम और जिसका नाम है hello elementer तो simple मैं इस पर click करूंगा और यहां पर लिकूंगा hello elementer और यहां पर हमारे पास क्या आजाएगा यह hello elementer का theme simple हमने इसको install किया activate किया install और activate करने के बाद यहां पर हमसे कहेगा कि elementer भी install करेंगे आप तो simple हम यहां पर इस पर click करेंगे और हमारे elementer इंस्ट्रॉल और अनेक्टिव हो जाएगा ओके यहां पर हमरे बास इंस्ट्रॉल अनेक्टिव हो चुका है यहां पर हम इस URL को remove करेंगे और वापिस dashboard के अंदर चले जाएगे ओके तो यहां पर हमारे पास theme हमारे इंस्ट्रॉल हो चुका है आप चलते हैं plugins की तरफ और यहां पर मैं search करूँगा इंवेडोग इस तरह से click search करूँगा search करने के बाद हमारे पास यह plugin आ जाएगा इसको मैं simple install and activate कर दूँगा install and activate करने के बाद हमारे पास यहां पर एक नया option आ जाएगा और यहां पर हम चलेंगे installed kits के उपर simple हम यहां पर click करेंगे और यहां पर देखें इस पर click करने के बाद हम अपने kit select करेंगे जो के हमारे पास यहां पर मौझूद है यह मैं आपको download link description के अंदर दे दूँगा यह kit आप क्या कर सकते हैं डाउनेट कर सकते हैं तो simple मैं इस पर click करूँगा और यहाँ पर यह install होना शुरू हो जाएगी तो थोड़ा सा wait कर लेता है जब तक यह install होती है ओके यह install होने के बाद यहाँ पर देखें इसकी कुछ requirements हैं इसको हम simple यहाँ पर click करने के बाद install कर देंगे तो इसकी requirements जो है वो completely set up हो चुकी है इसको हम क्या कर देंगे close और उसके बाद simple सबसे पहले यह global kit style को हम क्या करेंगे import करेंगे तो मैं इस पर click करूँगा और यहाँ पर देखें यह हमारे पास import हो चुकी है अब हमें क्या करना है अब हमें simple यह pages design करने है यह pages create करने है तो pages के अंदर आऊँगा और मैं यहाँ पर add new पर click करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले मैं homepage create करूँगा यह जो भी हमारे पास pages है वो सारे मैं यहाँ पर create करूँगा तो यहाँ पर मैंने home पर select किया और इसको मैंने publish कर दिया अगेन मैं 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 मुझे जो भी pages चाहिए वो सारे मैं यहाँ पर create कर लूँगा home का create हो गया इसी तरह से मैं about services और जितने भी pages है वो सारे मैं यहाँ पर publish इस तरह से करता जाओगा खहुए लुक उ garant कुबना हो मैं मैं यहाँ करता हो पर झासा क्रबस फोस्ट कर दो wish युछ उाए इस सकतना सारे माल आ कर आड़ सुचिग प्राइश है Indubt ॉपус इस स्ञ嫁 पर कि पर नह真的是 कि पहाँ हो एक तो हमारे रिक्वार्ट पेज हमने बना लिये हैं और वो यहां पे हमने simple publish कर दिये हैं तो अगर मैं पेजिस के अंदर जा के देखता हूं तो हमारे पास क्या हैं वो सारे pages क्या हैं installed and publish हो चुके हैं स्वरी publish हो चुके हैं तो मैं in extra pages को क्या कर दूँगा move to trash कर दूँगा अब यहां पे हमारे पास हमारे required pages publish हो चुका है अब इनको हमने फर्दर आगे design करना है तो इनको design करने का process simple है हम सबसे पहले home page को design करेंगे इसको edit किया है मैंने edit करने का बाद simple click करेंगे edit with element okay added with elementor और सबसे पहले मैं यहां पे click करूँगा settings यहां पे simple publish का status आपने देखना है यहां पे hide title कर देना है यह title hide कर देना और उसके बाद यहां पे full width elementor इस पे select कर देना है यह थोड़ा सा load होगा and again हम उसी page के उपर आ जाएगे simple इस वाले icon के उपर आपने click करना है और यहां पे देखे हमारे template जो है already installed है इसके अंदर से हम यह home page design कर रहे हैं तो home page की जो template है उसको insert कर लेंगे similarly हम जब तक यह import होता है हम चलते हैं दूसरे pages की तरफ और उनको भी edit with elementor कर लेते हैं तो similarly about को blog pricing and servicing तो यह मैंने जो demo के लिए दिखा है था आपको इनको मैं close कर देता हूँ इसको भी मैं edit with elementor कर देता हूँ about को blog को भी pricing services तो यहां पर यह जो import हो रहा है वो 53% import हो गया इसको 100% import होने दें तब तक हम वेट करेंगे okay यहां पर देखें हमारे पास जो हमारा home page है वो design हो चुका है बिल्कुल ready हो चुका है इसको simple मैं update करूँगा okay यह हमारा home page जो है वो update हो चुका है और इसके बाद हम आएंगे यहां पर अगले pages की तरफ यहां पर हमारे पास about है about के साथ same करेंगे settings के अंदर जाएंगे high title full width element रहे और यहां पर click करने के बाद हम इसका about जो है वो import कर लेंगे तो simple यहां से about को हम import कर लेंगे okay तो यहां पर देखें हमारे पास about का जो page है वो भी इसी तरह से import हो चुका है similarly हम जो बागी pages है उनको भी quickly import कर लेंगे यहां पर हमारे पास blog का है कर दो कर दो कर दो है okay जी तो यहां पर हमने sub pages को import कर लिया है यहां पर हमने home को import कर लिया है यहां पर about को और यहां पर blog again pricing and servicing तो यहां पर हमने क्या कर लेंगे इंपोर्ट कर लिया है but अब यहां पर problem है हमारे पास जो footer है और हमारे पास जो header है वो design नहीं है अब हमें उसको design करना जो उसको design करने के लिए simple हम चलेंगे वापिस और यहां पर सबसे पहले हम अपने menus design करेंगे simple मैं इस पर click करूँगा menu के उपर menu पर click करने के बाद यहां पर हम करेंगे final menu और इसको हम header पर select करने के बाद create कर देंगे create करने के बाद जो भी हमारे पास यहां पर हमारे pages हैं उनको हम इस तरह से show करवा देंगे और इनको हम यहां से इस तरह से arrange करवा देंगे drag and drop करके home services pricing about and blog और इनको मैं जरा set करके capitalize कर दो अब हमने header design करना है तो header design करने के लिए यहां पर देखे हैं हमारे पास elementor header and footer builder यहां पर मुझूद है simple यहां पर हम आएंगे और add new पर click करने के बाद इसको skip कर देंगे skip करने के बाद हम यहां पर लिखेंगे header और यहां पर select करेंगे header और यहां पर entire website और इसको हम छोड़ देंगे और इसको हम क्या कर देंगे simple publish कर देंगे publish करने के बाद इसको simple edit with elementor करेंगे और यहां पर header जो है हमारे kit के अंदर मुझूद है उसको import कर देंगे और उसके यहां पर हमारे पास देखे header के अंदर menu उसी तरह से आ चुके हैं इसको मैं क्या कर दूँगा simple update कर देंगे update करने के बाद वापिस हम चलेंगे अपने dashboard के अंदर और again यहां पर आएंगे और header and footer builder के अंदर आएंगे इस बार हम again click करेंगे add new के उपर और यहां पर लिखेंगे footer और यहां पर select करेंगे footer entire website and publish same like that और इसके अंदर हम template import करेंगे footer तो यहां पर हमर पास footer की template है इसको simple click करेंगे import और यह import हो जाएगा completely यहां पर हमर वास footer हमारा update हो चुका है अब हमारी पूरी website आल्मोस्ट डिजाइन हो चुकी है अब हम चलके देखते हैं अपनी website को किस तरह से वह शो हो रही है तो मैं इनको cut कर दूँगा और यहां पर click करने के बाद अपनी website को visit करोगा और यहां से मैं वापिस dashboard के अंदर आ जाता हूँ तो यहां पर देखेंगे अभी हमारी website कुछ इस तरह से सेट हुई हुई है क्योंकि हमने homepage को सेट नहीं किया आप वह homepage को किस तरह से आप सेट कर सकते हो आप जाओगे यहां पर dashboard के अंदर वापिस और यहां पर हम जाएंगे settings के अंदर settings के अंदर reading setting के अंदर जाएंगे और यहां पर simple select करेंगे strategic page home and save changes अब हम इसको अगर reload करें तो यहां पर देखें यह हमारी website थी और यह completely design हो चुकी है जिस तरह से हम चाह रहे थे जैसे articles नहीं नहीं आएंगे वह यहां पर automatically show होते जाएंगे क्योंकि हमने article publish नहीं किये थे ओके अब इसके अंदर देखें जितने भी pages थे वो हमने उसी तरह से design कर ली है और यह complete जो design है complete template है वो आपको नीचे downloading link में मिल जाएगी अब वहां से ही जाके download कर सकता है same इसको follow कर सकता हूं यहां पर देखें हमारे same वो सारे pages design हो चुक है about को हम save करना भूल गे तो इसको हम quickly fix कर लेते हैं वापिस edit with elementor के उपर जाएंगे और about की template को दुबारा से import कर लेंगे क्योंकि हम शायद उसको save करना भूल गे थे okay और यहां पर हम इसको update करते हैं तो यहां पर हमारी complete website जो है वो design हो चुक है अब आप इसके अंदर changes किस तरह से कर सकते है according to your clients need या आपकी अपनी needs तो आप simple जो भी page आपको edit करना चाहें let's suppose यह आप edit करना चाहरें तो आप simple इस page पे आए home page पे और इसको edit with elementor कर दिया इसी तरह अगर आप services में changes करना चाहरें यहां पर आपकी services different हैं तो आप क्या करेंगे edit with elementor करेंगे edit with elementor करने के बाद आपको यह simple editing में ले जाएगा अब इसी तरह से आपको अगर यह header के अंदर यह वाली चीजों में से कुछ चीज़ें चेंज करनी है तो आप यहां पर mouse लेके आएंगे देखें header को option आया रहाए अब यहां पर देखें हमारे पास वह load हो रहा है और जो भी चीजें आपको change करना चाहें आप तो यहां से change कर सकते हैं तो तो यहां पर देखें हमारे services का जो editor वह open हो चुक है अब यहां पर मेरी services और है तो मैं simple इस पर click करूंग और यहां पर देखिए हमारे पास उसकी changes आ जाएंगी यहां से हम उसको changes कर सकते हैं अब basic अगर आपको नहीं पता Elementor का या WordPress का तो आप मैंने complete design course पी किया हुआ है जिसको आप within week सीख सकते हैं link in the description या playlist में जाके देख सकेंगे complete WordPress A to Z बिल्कुल beginning से लेकर advanced तक वो course है otherwise आपको just अगर यही website बनाने तो इस तरह से आप इसको follow करके बना सकते हैं और उसके अंदर changes कर सकते हैं according to your need I hope आपको lecture पसंद आये होगे मिलते हैं किसी और lecture के अंदर जिसके अंदर मैं आपको सिखाऊंगा किसी और थरह की website बनाना अगर आपके माइड में कोई website है जो आप चाहते हैं कि आप सीखना चाहते हैं कि मुझे इस तरह के website बनानी है वो मैं किस तरह से बना सकता हूँ तो आप नीचे comment कर सकते हैं मैं जरूर next video कुसी और पर ले क्या होगा till then keep learning keep exploring Allah peace